तमाम तरह की उपाय योजना के बाद भी Nagpur शहर में दुर्घटनाओं में कोई कमी नहीं आई है। हर दिन कोई न कोई अपनी जान गंवा रहा है। कभी ट्रक की चपेट में आने से मौत होती है तो कभी गाड़ियों की आपसी टक्कर में कोई अपनी जान गंवा देता है। इसी बीच पिछले 24 घंटे के भीतर Nagpur शहर के अलग अलग इलाकों में हुई सड़क दुर्घटनाओं में चार लोगों की मौत हो गई।
पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार पहली घटना धंतोली थाना क्षेत्र में हुई। मृतक हजारेवाड़ी वकीलपेट निवासी महेश उके बताया गया। महेश अपनी बाइक से काम पर जा रहा था। राजीव गांधीनगर में नागराज आश्रम के सामने बाइक के चालक ने महेश की गाड़ी को सामने से टक्कर मार दी। महेश बुरी तरह से जख्मी हो गया। उसे उपचार के लिए निजी अस्पताल में भर्ती किया गया। कुछ घंटे बाद ही महेश ने दम तोड़ दिया। दूसरी घटना गिट्टी खदान थाना क्षेत्र में हुई। मृतक कोहली कलमेश्वर निवासी श्री राम चंद्रशेखर नागपुरे बताया गया। श्री राम अपनी मोटरसाइकिल पर किसी काम से जा रहा था। ढाबा की अंबर कॉलोनी परिसर में बाइक के चालक ने श्री राम की गाड़ी को जोरदार टक्कर मार दी। उसे उपचार के लिए मेडिकल अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया। अन्य दो घटनाएं कोराडी और हिंगना थाना क्षेत्र में हुई। सुरा देवी निवासी मनोहर मोतीराम दूधपचारे और उनके पड़ोसी चक्रधर भावराव खाड़े शनिवार की सुबह सात बजकर पैंतीस बजे के दौरान काम पर जा रहे थे। सुरा देवी ग्राम पंचायत कार्यालय के पास ट्रक के चालक ने लापरवाही से वाहन चलाते हुए दोनों को जोरदार टक्कर मार दी। दोनों को उपचार के लिए अस्पताल रवाना किया गया, लेकिन डॉक्टर ने मनोहर को मृत घोषित कर दिया। चौथी घटना शुक्रवार देर रात वर्धा रोड पर हुई। ट्रक ने बाइक सवार पर दो युवकों को उड़ा दिया। उपचार मिलने से पहले ही एक युवक की मौत हो गई। मृतक शाहपुरा भंडारा निवासी हितेश सुधाकर खांडेकर बताया गया।